हेलो दोस्तों सभी को नमस्कार स्वागत है एक बार फिर से एक बहतरीन वीडियो के साथ दोस्तों ये जो मनी प्लान का पौधा रखा हुआ है आज हम इसको बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रो करके दिखाएंगे और आपको दिवार पर इसको अच्छे से ग्रो करके और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक रुखी जेगा दोस्तों ये देखिए ये हमने लिए है जो पॉली हाउस में सीट लगती है प्लास्टिक सीट इस टाइप के हमने लिए है और इसको हम दिवार पर इस पौधे को चढ़ाएंगे तो दिवार हमारी जो सी जूट का पुराना बोरा लिया है ये देखिए बहुत ही पुराना बोरा है तो इस टाइप के जूट के बोरे 10 रुपे के मिल जाते हैं मार्केट में तो वह लिया हुआ है इस पर क्या करेंगे जब हम पानी का इसमें स्प्रे करेंगे तो ये होल्ड करएगा मौश्चर को आप देखिए यहां पर जो यह वारिंग करने वाली फंटी लगती हैं घरों में उसमें जो यह कीले यूज की आती हैं वह हम लेकर आये हैं तो इसको यहां पर जो सेट करना बहुत ही आसान हो जाएगा तो सबसे पहले हमने वह जो पॉलिफीन सेट थी प्लास्टिक सीट उसको लगाया है और उसके ऊपर से हम जोट का बोरा लगा दिया है आप देखिए यह हमारी रिपेट लगा के हमने की लगा के अंदर की तरह रखेंगे और जो स्वाइल्मेक्चर है वह आप देख आधी हमने मिट्टी लिवे हैं नारोल मिट्टी, मिट्टी आपको बलूई मिट्टी लेनी है, यानि आप हाथ से उस मिट्टी को जब क्रस करें तो तूट जाया ऐसा निसे आपको हाथ में दर्द मैसुष ना हो, ऐसी मुलाय मिट्टी होनी चाहिए, अब यहाँ पर पौधे को हम इस तरीके से दिखे गंबले में लगा रखा था हमने आप इसकी बेल थोड़ा अच्छी बढ़ गई है तो जितना अच्छा ग्रोथ वाला पौधा आप लगाएंगे उतनी जल्दी आपको ग्रोथ देखने को मिलेगी और उतनी जल्दी आपका जो पौधा है व बस इसकी जड़ो को थोड़ा सा खोल देंगे और यहाँ पर इस तरीके से सेट करके रख देंगे अब जो गंबला है मिट्टी से हम एकदम से पूरा नहीं भरेंगे यहाँ पर थोड़ा सा गंबला खाली रखेंगे ताकि इसको लगबग एक से दो महिने बाद हम थोड़ा पर हम देखिए पानी देंगे इसको पानी पहली बार में अच्छे से देना है ताकि नीचे तक पानी चला जाए आप देखिए यह जो सुतली है इनको हमने यहाँ पर बांधा हुआ है ऊपर से हम 4-5 सुतली लपेट देंगे और बीच-बीच में इनको बांध देंगे ताक उस पौधे की इसको हम एक किनारे से सिट करते हुए बांधेंगे तो यहां पर देखिए बहुत आसानी से बंद जाएगी क्योंकि हमने बीच-बीच में ही बांधा हुआ है और यह इस तरीके से लपेटते हुए ले आना है ताकि जब पौधा की जो साखाएं हैं वो मोटी हो तब भी कोई दिक्कत ना हो तो यहां पर देखिए इस तरीके से हमने यह सेट कर रहे हैं और इस तरीके सेट करने से क्या होगा कि पतिया पर रोशनी अच्छी पड़ेगी बस आपको ध्यान रखना है कि यह पौधा ऐसी जगह आप लगाएं जहां पर बहुत जादा या दोपहर की धूप बिलकुल ना पड़े आप देखिए धीर धीरे करके हमने इनको बांग दिया है आप यहां पर हम इनको सिचाई करेंगे और जो जूट का बोरा है इसको भी साथ में भिगोएंगे और जब भी हम पानी देंगे तब इसको भिगोते रहेंगे क्योंकि इसमें जो एरियर रूट्स निकलती हैं जो हवा वाली जड़े निकलती है वो उसका जो मॉइस्चर है अगर मिलता रहता है तो उसकी ग्रोथ जो पाउधे की होती ही वो डबल होयाती है और बहुत तेई से पाउधा ग्रो करता है इसलिए हमने यहां पर जूट का बोरा भी चुका है इसकी नई नई पत्तियां जो हैं बहुत चमकदार निकल रही है दोस्तों कोर्सिस आपको करनी है कि जब पौधा आप लगाएं उसके बाद से उसमें मॉइस्चर कभी खतम नहीं होना चाहिए नमी बरावर बनी रहनी चाहिए और जैसे ही आप सुबह सुबह पा नई ने जो पत्तिया निखलती हैं उसमें कीड़े लगना वाई स्टार्ट हो जाते हैं तो इसकी आपको निगरानी रखनी है यह देखिए हमको यहां पर आज कुछ कीड़े दिखे हैं इनके ऊपर हलके हलके से बाल होते हैं और ये कीड़े बहुत तरी से पत्तियों को खा हैं तो आप हाथ से ही इनको हटा का हटा सकते हैं और कहीं गड़े में दबा दीजिए तो यह नश्ट हो जाएंगे और दूसरी बात आपको ध्यान रखनी है कि देखिए गंबले में जब आप पानी देते हैं तो उसके साथ-साथ पतियों पर पानी का इस्प्रेज जरूर करन है आपको यह देखिए यह कीड़े हैं इनको हम हटा देंगे आप यहां पर क्या कर रहे हैं यह जो मिट्टी है इसको थोड़ा सार जैसे निराई कियाती है उस तरीके से हाथ से ही कर देंगे क्योंकि मिट्टी बहुत मुलायम है उसके बाद हम क्या करेंगे यहां पर देख यूज कियाती है यह मोटी वाली बालू है यह हम यूज कर रहे हैं और बाकी हमारी नारोल मिट्टी है तो इसका मिक्सर बनाकर हम इसमें भर रहे हैं इससे एरेशन बहुत ही अच्छा होगा और पौधे की ग्रोध बहुत तेजिस चलेगी क्योंकि इसमें जो वर्मी कंपोस् होड़ा दें और पत्तियों पर से इस्प्रे करते हुए दें आप यहां पर देखिए एक हम जो यहां पर फेटलाइजर है बहुत ही अच्छा काम करता है यह हम त्यार किये हैं इसको त्यार करने के लिए आप क्या करना होता है आप थोड़ी सी लगबग दो चमत चाय की पत दिन और उसके बाद देखिए हम इसका जो पानी है वो थोड़ा हजारे में हमने भर लिया है और थोड़ा सा हमने यह बचा के रखा है इसको हम आधा लिटर पानी में फिर से डाल दे रहे हैं और यहां पर च्छनी से चान ले रहे हैं च्छनी से चानने के बाद इसको हम इ दिखाते हैं अभी जो हमने इस्प्रे बाटल में भरा है उसको अच्छे से इस्प्रे करेंगे हर पती पर इस्प्रे करेंगे बहुत ही अच्छी तरीके से और जो पानी हमने हजारे में भरा है उससे हम सिचाई कर देंगे तो देखिए यह आपको महिने में एक बार करना है उ में हम पूरे update के साथ आपको फिर से आगे का process दिखाएंगे तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो